नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको फाउंटेन पेंस रिव्य चैनल पर लेकिन आज हम कोई फाउंटेन पेंड नहीं बलकि ब्रस पेंड के बाद में बात करने वाले हैं तो आप देख सकते हैं आपको इसमें 6 शेड आपको मिल जाएंगे तो यह कैमलीन का है और इसका कु पूलर हो रहा है तो देख लेते हैं यह चीज क्या है यहने बात से तो समझ में आ रहा है पैन होगा साथ में इसमें ब्रस भी लगा होगा देखते हैं अक्सल में क्या है तो दोस्तों अगर देखेंगे तो बिसिकली यह स्कैच पैन जो आते थे और इसकी सामने वाली जो हि अच्छा लिखता है तो दोस्तों अगर हम बात करें तो बैसिकली यह एक स्कैच पैन है जिसकी अगला भाग जो है जो टिप होता है वह सौफ्ट है जिसके कारण यह एक ब्रस जैसा काम करता है तो आप दबा के लिखेंगे तो यह मोटा आएगा हलके साथ से लेंगे तो यह होगा तो वैसे के लिए क्या है जो ओडर कलर साथ में है यह बिल्कुल वैसा ही है ओडर कलर यह स्कैच पैन जैसा लेकिन मुझे लगा इस्तिमाल करके इसको कि यह थोरा सा अलग है और कलर भी बहुत अच्छी तरह से आ जाता है तो अगर आपको कोई ड्रोइंग बगरा कर ना है जहाएं पर तो उसमें आप इसकी इस्तेमाल कर सकते हैं अफिक है यह वी अच्छा है और बहुत ही अच्छा है और सबसें अच्छी जो बात है इससे करने से क्या होगा हात Chinese में जो बीफ हो भी अगर कुल मिला के बात करें तो यह ब्रस पेंट की तो मुझे लगा है कि इसके रेट की हिसाब से एक अच्छा इंवेस्ट्मेंट होगा आपके बच्छे के लिए तो अगर वो लोग नया करके ड्रोइंग सीख रहे हैं यह फिर नया वाल पेंटिंग यह कलर पेंटिंग कर र आपको मिल जाएगा और इसको खरीदने के लिए दिए दिया हुआ लिंक से आप इसको खरीद भी सकता है आज के लिए बस इतना ही टाटा बैबाए जाहिंद